मद्यप्रदेश में पुलिस पर हमले के मामले लगातार बढ़ रखेंगे आला कमान यह अलम यह एक है कि मद्यप्रदेश में ऑस्तन घर तीन दिन पर पुलिस पर अचैक के मामले सामदे या रहेंगे मध्यप्रदेश में पुलिस कर्मियों पर हमले के मामले लगता है मध्यप्रदेश में पुलिस कर्मियों पर हमले के मामले लगता है मध्यप्रदेश में अपराधी इतने बेख़ौफ है कि उन्हें वर्दी का भी भई नहीं यही वज़ा है कि में ऐसे दर्जनों मामले हैं जब ओन ड्यूटी किसी पुलिस कर्मी या दूसरे बड़े प्रशासनी का दिकारी पर जानलेवा हमला किया गया हूँ इसी तरह 7 सितंबर 2018 को गौलियर में डिप्टी रेंजर सुबिदार सिंग को ट्रैक्टर से कुछला गया अवैद धुलाई कर रहे ट्रैक्टर को रोकनी की कोशिश सुबिदार सिंग ने की थी एक अगस 2020 को नर्मदापुरम में कॉंस्टेबल धर्मेंदर यादो पर ट्रैक्टर चढ़ा दिया गया अवैद रेत ले जा रहा ट्रैक्टर धर्मेंदर यादो के दोनों पैरों को कुछलता हुआ चला गया चार फरवरी 2021 को गौलियर में टी आई सुधीर सिंग कुश्वाह को घेर कर पीटा गया कुश्वाह पर फाइरिंग की गई जिसके बाट टी आई ने नाले में कूत कर जान बचाई 22 मई 2021 को मुरैना में SGO श्रद्धा पांडरे पर ट्रैक्टर चड़ाने की कोशिश की गई रेट से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली को रोकने की कोशिश श्रद्धा पांडरे ने की थी 30 अप्रेल 2022 को अशोक नगर में रेंजर आदित्य पुरोहित पर जान लिवा हमला हुआ रेट माफिया ने रेंजर आदित्य पुरोहित की राइफल भी शीन ली थी तो MP में खाकी की सुरक्षा ही अब सवालों के घेरे में है ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि जब खाकी ही सुरक्षित नहीं तो आम जनता की सुरक्षा की गैरेंटी कौन लेगा टीम न्यूज स्टेट तो मध्यप्रदेश में पुलिस पर हमले के मामले बढ़ रखें के हैं लेकिन मध्यप्रदेश में खनन माफिया, शिराब तसकर और आवैद शिकारी ये तीन वर्ग ऐसे हैं जिसके निशाने पर सबसे ज्यादा पुलिस की रहा करती है हाला कि अब श्यासन ने भी अपराधियों के खिलाफ मुहीम तेज़ करती है मध्यप्रदेश में गुना में पुलिस कर्मियों की मौत के बाद पुलिस की सुरक्षा को लेकर ही सवाल खड़े हो रहे है हाला कि गुना की घटना के बाद श्यासन प्रशासन ने मुहीम छेड़ दी है गुना के गुनागार पुलिस के शिकंजे में है तो वहीं कुछ के घरों पर बुल्डोजर भी चला दिये गए है आगे भी पुलिस की दविश जारी है लेकिन बड़ा सवाल यही है कि MP में पुलिस पर हमला करने वाले कौन है तो इसका चवाब है MP में खाकी के तीन बड़े दुश्मन है इनमें दुश्मन नंबर एक रेत माफिया दुश्मन नंबर दो शराब माफिया दुश्मन नंबर तीन वनिजीव शिकारी है जी हां मध्यप्रदेश में पुलिस पर हमले के करीब 90 फिस्दी मामलों में या तो अवैट खनन या फिर अवैश शराब जैसे मामलों के खिलाफ कारवाई के दरौन इस तरह के हमले किये जाते हैं हाला कि अपकी बार शासन की और से भी सक्ती का संदेश दे दिया गया है गुना की घटना के बाद से पुलिस महकमे में भी आक्रोश है गुना की घटना से एक बात तो साफ है कि मध्यप्रदेश में अपराधियों से निपटने के लिए सक्ती के साथ साथ ठोस प्लानिंग की जरूरत है इसके साथ ही खासकर क्वालियर चंबल बेल्ट में लोगों के पास जो अंधा धुन्द हतियारों की खेप है उस पर भी अब नकेल कसे जाने की जरूरत है क्योंकि इस बेल्ट पर आए दिन बात बात पर किसी ना किसी पर गोली चलाने के मामले सामने आते ही रहते है टीम न्यूज स्टे